हेलो दोस्तो, वेलकम टु दे साहस इंस्टिटुट, फर 11-12 कॉमर्स, F-I-S-Y-T-Y बिकॉम, C-A-N-C-S all लेवल, फर क्लास्रूम कॉंसेप्ट्चुल टीचिंग, एन डिजिटल मोबाइल कोचिंग, बदू महीती माटे तम्हें अमारा नंबर पर कॉल करी सको छो, तथा अम बद्धाज धुरन बार नी परिक्सा आपी दिती छे, अन्य हवे तम्हें बद्धाज कॉलेज मा आउसो, परन्तु कॉलेज मा तमने बद्धूज भणवानू इंग्लिस लेंग्वेज मा आउसे, तो आप भासा तमारी माटे एक मरियादा न बनी जाए, ते माटे साहस इं करी सु गुजराती मा पण, औने तेनी साथे साथे इंगलिस मा पण, यले धीरे धीरे तम्हें बद्धाज इंगलिस सब्दो समझी सको, औने कॉलेज ना भणवा माटे एक स्ट्रॉंग बेज बनावी सको, तो आजना आ सेशन यंदर आपणे एकाउंट ना कन्वर्जेश अन्नो, ए धोरण अग्यार एकाउंट नो जे पार्ट टू नी टेक्सबूक हती, एना उपड़ डिपैंड छे, जेमा तमने अग्यार मा धोरण मा भाग बैमा सौथी पल्लू चेप्टर आओती तो बुल सुधार्णा नो जेमा आओती थी बुल सुधार्णा, तो बुल ए तो एने के वाई, रेक्टिफिकेशन एंट्री, तो रेक्टिफिकेशन एंट्री मतलब के बुल सुधार्णा नो जेमा तमें जेरे नामू लगता था तेरे तमारा थी कोई बुल थाई गई होई, तो एने सुधार्वा माटे नी एंट्री लगता था, और एंट्री लगती what is wrong जे साची नोंत छे लखो औने जे खोटी नोंत थाई गई छे तेने उन्धी करो औने एमा तमने मुख्यत वे बे प्रकार नी बुलो आउती थी एक जे काचा सर्वाईयाने असर ना करे तेवी बुलो औने बिजु काचा सर्वाईयाने असर करती बुलो तो पेल्लू जे काचा सर्वाईयाने असर ना करती बुलो होई एने इंगलीस मा कहवाई errors which do not affect trial balance not affect इले असर ना करे तो काचा सर्वाईयाने असर ना करती बुलो and errors which affect trial balance काचा सर्वाईयाने असर करती बुलो में कि आप भूल सुधर्णा नौध लखो त्यारे त में आक नौध लखो माण्य एवी सिस्टम यूस करता था कि पहला एक खुट्टी नौध सू था गई चै ते खुट्टी नौध लखिये पची यारे साची नौध सू था थे लखिये अने साची अने खोटी नोध ने compare करी अने बुल सुधारणा नोध लगता था तो जे खोटी नोध आपणे लखिये जे तेने किवाई wrong entry खोटी एटले wrong जारे साची नोध लखिये अने right entry तो खोटी नोध एटले wrong entry अने साची नोध एटले right entry और रॉंग और राइट एंटरी ने यूज करी ने आ सिद्धान्त लगाउता अपने के do what is right and undo what is wrong और आ सिद्धान्त ने फॉलो करी ने जे नोध लगता था जेने बुल सुधारणा नोध कहता था जेने इंगलीस मां कैसो रेक्टिफिकेशन ओफ एरर्स हवे तमने ए रेक्टिफिकेशन ओफ एरर इटले के बुल सुधारणा चैप्टर मां कया कया प्रकार नी बुलो आउती थी तो हमां सौथी पल्लू आउती तू विसर चुकनी बुल इले के तमे नोधवानू ज बुली गया छो जे व्यवहार चोपड़े नोधवानों बुली गया होय तो एने के वा तु तू विसर चुकनी बुल जयने इंगलीज मां कैई सू एरर ओफ ओमी सन अमिट ऐटी बुली जव एरर ए तले बुल तो एरर ओफ ओमी सन इटले विसर चुकनी बुल पची पिच्चु आउते तु सिधान्त नी बूल सिधान्त नी बूल इटले तमने एकाउंट ना सिधान्त नथी खबर जाएक के पड़तर नो सिधान्त छे तो ये तमने पड़तर नो सिधान्त नथी खबर एना लिधे, तमें मिलकत खरीजती वकते थायल खर्चो, मिलकत नी किम्मत मा उमेरवाना बदले ते खर्च खाते नो थो एनो मटलब के तमने हिसाबी सिद्धान्त न तो खबर तो इस सिद्धान्त नी बूल थाई गए, तो सिद्धान्त ने के वाई principle पाखा नामने के वासे Error of Principle एटले के सिधान्त नी बुल पजी त्रीजोव आवते दू खोटा खाते नोधवानी बुल एटले के बाहु बली ना खाते नोधवाना बटले तमें बुल मा बल्लाल देऊना खाते नोधी दितू तो एक खोटा खाते नोधवानी बुल एटले के वाई Error of Recording to Wrong Account एटले सौट मा इंगलीज मायनों बिजू नाम चे Error of Commission जे तमने आपणे जैरे बनी सु कॉलेज नू त्यारे डीटेल मा समझावी सु अध्यारे खाली तमारे नाम याद राखवानु जे खोटा खाते नोधवानी बुल एटले Error of Recording to the Wrong Account अने छली एक प्रकार नी बुल आओती थी विसर चुक पची मुएन जे सिंपल आओती थी ये भरपाई चुक नी बुल भरपाई चुक नी बुल एटले तमने एव थतु तु के कोई एक बुल थाई होई एनी सामें बीजी भुल पन थाई होई औने ये बनने भुल एक बिजाने कैंसल करी देती होई जेम के जारे असोक पासे थी रुप्या मड़या त्यारे तमें विजय खाते नोधी दी दा तो आँ एक्चुली माँ बूल थाई छे, पड़ा बनने बूल एवी थाई, के जे बनने एक भी जाने ठीक करी देचे, तो आप भरपाई चुकनी बूल ने इंगलीस मां कहेवाई compensatory error, फरिती प्रनंसियेशन मां ध्यान राग जो, compensatory error, compensatory, compensatory error, एटले के भरपाई चुकनी बूल, एना पची तमारू next chapter आवतुतु खुबज महत वनो, गसारो, गसारो एटले सो, तो मिलकत नी किम्मत माँ जे सतत घटाडो थाई छे, एने केवाई छे गसारो, एक कोई पन कारण सरना लिदे होई, लाइक समाई थायो छे, कातो मिलकत नो उप्योग थायो छे, कातो depreciation means reduction in value of asset, reduction एटले घटाडो, तो reduction in value of asset एटले के depreciation, आँ depreciation गणवानी तमने मुख्यतवे 2 पधतियो अग्यार माँ धुरण मा आवी थी, एक सिधिलिटी नी पधति, औने बिजु घटती जती बाकी नी पधति, ए सिवाई पन बिजी 8 प्रकार नी घसारा नी पधतियो छ पधति तमने SYB, आवसे, तो ए वखत आपणा एनी डीटेल माँ चर्चा करीचू, अत्यारे हुँँ तमने बद्धिजवस्तो डीटेल माँ नम थी समझावी रह, हुँँ जस्ट तमने जे बणया छे, ते याद करावी रहचू, औने एनने इंगलेस माँ समझावी तो पली पधति आवती ती सिधी लिटी नी पधती, सिधी लिटी नी पधती नी खास्यत सु हती, के दर वर्से घसारानी रकम एक सर्खीज रहे, तो आ सिधी लिटी नी पधती नी इंगलेस मा कहवाई चे, स्ट्रेट लाइन मेथ़ड, जैने इंगलेस माँ सोट माँ SLM, यहुँ कहवाई चे, अथो आयनू बिजु नाम चे Fixed Installment Method, तो आ Straight Line Method इटले के सिधी लिटी नी पधती, अने Depreciation नी वैल्यू अमसु आवती ती दर वर्से एक समान, अने जे अंदाजित आयू सिय चे, ती पुरू थाई तियारे मिलकत नी किम्मत 0 थाई जती ती, means value of asset becomes 0 जे थाई चे Straight Line Method मा, जारे बीजी पधती तमें बन्याता, घटती जती बाकी नी पधती, अव्या घटती जती बाकी नी पधती नी खास्यात सु आती, के घसारानी रकम, दर वर्से घटती जाई छे, पैला वर्से, for example, 100 रूपया ना दस्टका करो तो 10 रूपया थाई, 8.1 रूपया थाई, आ तमने जे उदाहरन तमारा टीचर आपिऊ हसे, तो तमें अबजव करिऊ है, तो गसारानी रकम, 10 वर्से ओची थाई छे, तो एने इंगलिस मा केवाई, Reducing Balance Method, अथवा इनू बीजू नाम चे, Return Down Value Method, सौट मा, एने आ WDV नाम थी वधारे, ओड खा एटले के दरे एक वर्से घसारानी रकम, Reduce, एटले के गटती जाई छे, अने आ पद्धती वधारे Scientific पद्धती छे, वधारे वैज्ञानिक पद्धती छे, तो आणके आ पद्धती ना लिधे, नफा नुक्षान खाता उपर नो बोज एक सर्खो रहे छे, आ वस्तु तमन घसारानू सुत्रा आउतु तु सिधिलिटी नी पद्धती मा, D is equal to C minus S upon N, आ formula तमें बने आचो, D एने full form कहवा से depreciation, एटले के घसारो, is equal to C, C एटले पड़तर किम्मत, जैने कहवाईचे cost price, पड़तर किम्मत, एटले cost price, अने पड़तर किम्मत मां सु आवे, तो मिलकत न एटले एने कहवाई पड़तर किम्मत, एटले के cost price, D is equal to C minus S, तो हमाजे S छे, S एटले scrap value, scrap value मतलब भंगार किम्मत, एटले के मिलकत ना अन्दाजित आयूशिय पूरू थाया पची, एना माथी सु रकम उपज से ये भंगार किम्मत ने कहवाई, scrap value upon N, N एटले के number of years expected life, एटले के अन्दाजित आयूशिय, तो आखी formula छे, D is equal to C minus S upon N, के जियां D means depreciation, C means cost price, S means scrap value, and N means estimated life, अने तमने जारे घटती जती बाकी नी पद्धती होई, तो गसारानो दर आपियो होई चे, 10 टका लिखे गसारो गणो, 12 टका लिखे गसारो गणो, तो एक गसारानो दर छ एने इंगलीस मा के वाई, rate of depreciation, एना पची तमने एक चेप्टर आउट्टू तू जे theoretical चेप्टर हतू, अने बोटा भग ना students, के even teachers पन आ चेप्टर ने इग्नोर करता था, पन आ चेप्टर खुबज महत्वनू गणाय चे, एकाउंट ना पाया मा, जे अतू जोगवाई अने अना मतो, जोगवाई अने अना मत, ए तमारू अज्यार मा दुरण ना भाग बैनू चेप्टर हतू, जो तमने याद होयतो, ना याद होयतों अत्यारे तमने थोड़ी थोड़ी वस्तू समझावी देऊचू, पछी डिटेल मा आज बद्धी वस्तू, एफवाई बिक जमा थनारोल नुक्षान, खबर छे, एनी माटे अपने अत्यार्थी साइड पर काडेली रकाउं, तो एने केवाई प्रोवीजन, अने एना जेवू जोआई छे अना मतो, अना मत ने इंगलेस मा केवाई रिजाओ, तो एने केवाई छे अना मत, तमने आ वस्तू माँ एक एमसी क्यूपन, FIB कोम मा बहुज महत वनों छे, जे अपने या चेप्टर तमने FIB कोम मा सैमिस्टर वन मा जाओ से, त्यारे हूँ डीटेल मा डिजीटल प्रेजेंटेशन साथे समझावेश, अत्यारे खाली नाम याद रागशो, के जोगवाई यो नो मतलब प्रोवीजन एंड अनामत नो मतलब थाए, रिजर्व, अवे आ अनामत ना प्रकार आउता था, एमा तमने वावतों तो मुडी अनामत अने महसूली अनामत, तो मुडी एटले कैपिटल, तो नो आखु नाम थासे, कैपिटल रिजर्व, के जे मुडी नफा माती उभी थाती होई, महसूली एटले के रेवन्यू, अने अनामत एटले रिजर्व, तो महसूली अनामत ने इंगलेज मां केवाई, रेवन्यू, रिजर्व, तो चार नामा चेप्टर ना त्यारी यात रखवानाचे जोगवाईयो एटले के प्रोवीजन, अनामत एटले रिजर्व, अनामत न इंगलीज़ माँ बिल्स ऐख चेंज अने वचं चिठी माँ किवाईट प्रहमीशरी नोट । ॥ परिती हुंडीनो मतलब बिल्स ऐख चेंज अने वचंचिठी इनो मतलब प्रहमीशरी नोट ॥ हवे, आमा तमने मुख्यातवैं हुंडी ना 2 प्रकार आउता आता, एक लैनी हुंडी लैनी हुंडी ने इंगलीस मां कहवाई, bills receivable जरे सामे स्विकारणार मांटे एज हुंडी कहवाई, देवी हुंडी तो देवी हुंडी ने इंगलीस मां कहवाई छे bills payable तो फरी थी लेनी हुंडी means bills receivable जे हुंडी लखनार माटे लेनी हुंडी केवाई अने हुंडी स्विकारनार माटे देवी हुंडी जेने इंगलीज मा केवाई bills payable अने पची तमने एक concept आओतो तो कदाच तमे एपन बहुत ध्यान्थी नहीं समझा हो पण एने केवाई चे सगोवडी हुंडी जे टुंका गाडा ना बंडोड माटे एक बेस्ट सोर्स केवाई चे तो आँ सगोवडी हुंडी ने केवाई accommodation bill के जे आपनने accommodate एटले के सगोव उभी करिया पे चे फंड माटे नी फंड माटे नी इतले के नाना नी जरूरियात माटे तो सगोवडी हुंडी नो मतलब थाए accommodation bill अब आ bill of exchange मा तमने अलग-अलग पक्सकार आवता ता जमा पल्लो पक्सकार आवता तो हुंडी लखनार जे व्यक्ति मालनू वेचान करी हुआ ते खरीद नार एटले के ग्राहक पर हुंडी लखे तो हुंडी लखनार ने इंगलिस मा केवाई चे drawer of the bill हुंडी लखनार एटले drawer जेरे समेवाडी व्यक्ति जेने हुंडी स्विकारी हुआ एने केवाई हुंडी स्विकारनार जेने इंगलिस मा केवाई ड्रोई अथवाँ एक्सेप्टर of the bill drawer एटले हुंडी लखनार and drawer e, pronunciation ध्यान राग जों, drawer e, drawer v नथी बोलवानू, drawer v बोलो तो भी चाले पन प्रनांसेशन थतो है चे drawer e, w silent चे यहेंडे बीजु नाम केवाई, acceptor of the bill पजी हुंडी ने, आपणे वेचान सेरो करी होई, त्रीजा पक्सकार ने, तो हुंडी वेचान सेरो करवी, जैने इंगलिस मा केवाई छे, bill endorsement endorse करवी, एटले के वेचान सेरो करवी, बीजाने हुंडी आपी देवी, कातो, पजी आपने हुंडी बैंक मा वटावता था, बैंक मा जै, अने हुंडी लेणी हुंडी आपी, अने हुंडी लखनार, तरह थोड़ाक रूप्या लईले छे तो हुंडी वटावी, एने इंगलिस मा केवाई, discounting of the bill, अने जो पाक्या तारिक है, जे हुंडी स्विकार नार, एटले के ड्रौवी छे, ए ड्रौवी जो नाना नती चुकावतो, तो ए हुंडी नकराई गई, तो हुंडी नकरावी, एने केवाई, dishonor of the bill, हुंडी नकरावाने, इंगलिस मा केवाई, dishonor of the bill, एन पची, आपनना अधितु वार्सिक हिसाबों नामनू सवथी महत्वानू चेप्टर, जे पण, तमारा FY, एकाउंट मा सर्वात्मा आववानू जी छे, अने आ तमारी बाटेद खुब जुग महत्वानू चेप्टर तो आजे अत्यार आपड़ा एना बेजिक सब्दों ने इंगलिस मा समझिये छे, पची FIB कोम मा हुं तमने आने बाउज डिटेल मा समझावीस, के जनाती तमारा बद्धाज कॉंसेप्ट क्लियर थे जाए, जो वार्सिक हिसाबों, एने इंगलिस मा केवाई छे, final account अथव और annual account, सुनाम छे, final account और annual account, जे मा तमने याद होई, तो तमे 5 वस्तु बेजिक बनावा अनी आवती ती 12 मा धुरण ना बारसिखी सामा, अन्ने 11 मा धुरण मा आवती ती 3 वस्तु, तो ए 3 वस्तु बेजिक याद करावतों कही यती, वेपार खातु, 9 नुक्षान खातु अने 11 मा धुरण मा त्रोण जवस्तु आवती ती, जैरे 12 मा धुरण मा अनी साथे साथे, 9 नुक्षान फाडवनी खातु, अने भागीदारों ना मुडी खाता पण आवता हता, तो सौथी पल्ल आपणे वाद करिये वेपार खाता नी, वेपार खाता ने इंगलिस मा केव कातो काची खोट, तो काचा नफाने इंगलिस मा केवाई छे ग्रोस प्रोफिट, जैरे काची खोटने इंगलिस मा केवाई ग्रोस लोस, फरी थी एक वखत, काचा नफाने इंगलिस मा केवाई ग्रोस प्रोफिट, अने काची खोटने केवाई ग्रोस लोस, अवे ग्रोस प पंड जो उधार बाजुनों सरवाडों वथार होई तो एने केवाई gross loss पची बीजी वस्तु बनावानी आवती ती नफा नुक्षान खातू तो नफा नुक्षान खाता ने इंगलीज मां केवाई चे profit and loss account जे profit and loss account नुझे result होई एने केता ता चोखो नफो कातो चोखी जो नफा नुक्षान खाता नी जमा बाजु एटले के credit side नों सरवाडों वथारे थाए debit side एटले के उधार बाजु काता तो तफावतनी रकम ने केता था चोखो नफो इंगलीज मां केवाई तो net profit जारे उधार बाजु नों सरवाडों वधु थायो होई तो तफावतनी रकम ने केता था चोखी खोट जैने इंगलीज मां कईसू net loss तो P&L account इटले के profit and loss अकाउंट ना result ने कईसू net profit कातो net loss पछी बारमा दुरण प्रमाणे तमनेमा एक वधर आनू खातू बनावानू आतू तो नफा नुक्षान फाडवनी खातू जैने इंगलीज मां केवाई चे profit and loss appropriation account फरी थी नफान उक्षान फाडवनी खाता नू नाम चे profit and loss appropriation account जैना परिनाम ने आपने वहेंचोनी पात्र नफों के वहेंचोनी पात्र कोट केता था वेंचनी पात्र नफान इंगलीज मां कैसू divisible profit अने खोटने कैसू divisible loss सुके वसे divisible profit अथवा divisible loss अने आ divisible profit के loss जेपन आउतु तु एने आपणे पाटनर्स वच्चे एमना profit and loss ratio एले के नफान उक्षानना प्रमाण मां वहची देता था तो आप divisible profit के divisible loss ने पाटनर्स वच्चे एमना P&L ratio मां वहचाई एना पची बारमाध्रों मां वोधी तु भागीदारों ना मूडी खाता अने मूडी खाता बनावनी बै पद्धतियों आउती थी जेने आपने डीटेल मां FYB कॉम मां बनी सो एक स्थीर मूडी खाता नी पद्धति अने बीजु अस्थीर मूडी खाता नी पद्धति तो आ मूडी खाता ने केवाई Partners Capital Account एमाई Fixed Capital Account System अने फ्लक्चुएटिंग सिस्टम एडले के स्थीर मूडी खाता ना स्थीर मूडी खाता ए आपने डीटेल मां चेप्टर वखते सिखेशो पण मेन बेजीकली पार्टनर्स ना मूडी खाता ने केवाई Partners Capital Account अने चौथी फाइनल मेन वस्तु आपने बनावता था पाकु सर्वयू पाकु सर्वयू जैने इंगलीस मां केवाई छे Balance It आपनी accounting cycle जे होई छे एनो मुख्य उद्देस आप Balance It सुधी पहुचवानो होई छे अने Balance It मां बे बाजु आउती होई छे डाबी बाजु पर मूडी देवा और जमणी बाजु पर मिलक तो तो डाबी बाजु पर जे मूडी देवा होई छे ने इंगलीस मां केवाई Capital and Liability जैरे जमणी बाजु जे मिलक तो होई छे ने केवाई Assets फरी थी Balance It नी Left साइड ने कैसू Capital and Liability साइड जैरे Right साइड ने आपने कैसू Assets साइड अने ऐना मची तमने अमूक एकजांपल मा हवाला आव आपता ता जे हवाला नी आपड़े असर आपता ता तो ये हवाला ने इंगलीस मां केवाई छे Adjustments के जेनी आपणे कमसे कम बे असर आपवानी थती थी तो ये बदा अलग-अलग हवाला ओने पण आपणे सीखी सू आपणा अकाउंट सबजेक्ट नी अंदर हवालाने इंगलीज मां कईसु एडजेस्टमेंट औने आज हवाला तमने जो काचा सवाई यानी अंदर जापेला होई पण आपने सुधवाना होई जेने केता ता गुप्त हवाला जेनी बाजुमां कोई तारीक, कोई टका के कोई बिजी महिती आपी होई जेना उपर ती आ तमने आवतु तु बहुझ महत वनु चेप्टर, जेने पन गणाबद स्टुडेंट थियोरी चेप्टर समझी नेज इग्नोर करता होई छे पण अगेन आ चेप्टर पन तमारी एफवाई बिकोमनी सर्वात माज आवसे जे छे हिसाबी सिध्धान्तो अने प्रणा हिसाबी सिध्धान्तो एटले के अकाउंटिंग कॉंसेप्ट एन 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 जैनु बिजु नाम अतु पाका सर्वाई यानु समी करण, जेसु अतु मिलक तो इस इक्वल टू मुडी वत्ता जवाबदारी, तो हिसा भी समी करण दें इंगलीस मा केवाई छे, एकाउंटिंग इक्वेशन अतु पाका सर्वाई यानु समी करण, जेसु नाम छे, एकाउंटिंग इक्वेशन अतु बालेंस इक्वेशन, अने इक्वेशन सु छे गुजराती माँ मिलक तो बराबर मुडी वत्ता जवाबदारी, तो इन्गलीस मा सु खईशु, assets is equal to capital plus liability एना पची तमने छेल्ले आवतो तो बिन वेपारी संस्थाना वार्सिक हिसाबो तो बिन वेपारी संस्था कि जे नफो कमावाना हितु थी नथी करती काम पन समाजना कोई विकास माटे विज्णान, धर्म, कडा ए बदाना development माटे काम करे छे तो एने केवाई बिन वेपारी संस्था तो बिन वेपार एटले के non trading जो trade एटले वेपार अने बिन एटले non तो non trading concern एटले के संस्था तो बीन वेपारी संस था इलेके non trading concern जेनी अंदर तमने मुख्यात वे त्रोण वस्तु बनावा निया आवती थी आवक जावक खातु उपज खर्च खातु औने पाकु सर्वाई तो सेम जमन आगड़ पन भणेया तो जिम नवी वस्तु छे एसु छे आवक जावक खातु जैने इंगलीस मां केवाई आवक एटले receipt औने जावक एटले payment खातु एटले account तो यहनु नाम छे receipt and payment अकाउंट जो तमने याद होई पा आवक जावक खातु cashbook जीव एटले के रोकड मेड जीवूज होई छे तो आवक जावक खातु जैने इंगलीस मां केशू receipt payment अकाउंट अने बीजु आवत तो उपज खर्च खातु जैने इंगलीस मां केवाई छे उपज एटले income अने खर्च एटले expenditure account तो एनु इंगलीस नाम सूचे income and expenditure account जे वेपारी संस्थाना profit and loss account इलेके नफा नुक्षान खाता जीवूज होई छे अईया तमारो second part conversation session सेशन सीरीज नो पुरो थाई छे I'm sure के तमने लुकों नामाथी गणी बदी कामनी माहीती मढी असे आ वीडियो ने तमे फरी थी 2-3 वखा तत्थवा जारे पन समय मढ़े त साथे जरूर थी सैर कर जो अने आना पची session 3 खुबत जल्दी आउसे जनी अंदर बार मा धुरोण ना भाग एक नू आपड़े रिविजन करी सु तो तमे एनने पन ध्यान थी सांबड जो कईपण confusion होई तो तमे अमारा नंबर पर कॉल करी सको छो तो तामारी office पर पन मु इंडिजितल और बिंटलिएंट विट साथ इंस्टित ओविए जाए हिल्ड बार्ड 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 याइन